आज का कुछ स्टॉक जो आपको ज़रूर देखना चाहिए दोस्तों, क्योंकि हमारी सॉफ्टवेयर पे आया है ये कुछ ऐसे स्टॉक जो इस गिरावट की दौड़ में भी आपको प्रॉफिट दिला सकता है और कुछ ही दिनों के बाद आपको इसमें ग्रीन कैंडल देखने को मिलेगी दोस्तों। जी हाँ, आइए हम बता दें जल्दी से इस स्टॉक में कि क्या बड़ा होने वाला है दोस्तों, इसलिए कि कुछ ऐसी चीज़ें हैं इस स्टॉक में जो आपको ये एडवाइस करने के लिए हम मजबूर हैं दोस्तों। चलिए सबसे पहले हम बता दें कि फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर अप्रैल में, जुलाई में और दिसंबर में क्यों बेचते हैं, ये क्यों बेचकर भागते हैं, तो आपको हम ये बता लें कि क्वार्टरली जो बिजनेस होता है तो ये कोशिश करते हैं ये जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर हैं कि अपना प्रॉफिट बुक करके, और ये दो से ढाई महीना तक का ये रखते हैं और फिर वो इसलिए वही कंपाउंडिंग प्रॉफिट जिसको मालूम है और जो शेयर मार्केट में आया है उसको मालूम है कि कितने दिन रखना है और कब बेचना है, फिर खरीदना है। तो यही फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर भी करते हैं दोस्तों। आपको एक अपडेट बता दें कि अप्रैल में बारह हज़ार छः सौ तिरानवे करोड़ की बिकवाली किया था इंडियन स्टॉक मार्केट में, और जुलाई में किया था तेईस हज़ार एक सौ तिरानवे, और दिसंबर में सबसे ज़्यादा छब्बीस हज़ार छः सौ छियासी करोड़ का बिकवाली किया था। उसी का अपोजिट हमारे डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो हैं, जो म्यूचुअल फंड वाले हैं, बाकी बहुत सारे जैसे बैंक हैं, बहुत सारे बड़े-बड़े ब्रोकर हैं, बड़े-बड़े इन्वेस्टर हैं, उनको वो भी अपने लेके बनते थे। इसके दिसंबर में छब्बीस हज़ार छः सौ छियासी के बदले बीस हज़ार का खरीदारी भी हुआ, मतलब छः हज़ार छः सौ करोड़ का लगभग हमारे स्टॉक एक्सचेंज में अभी नुकसान हुआ। इसी चलते रेड कैंडल है और इसीलिए हमने रेड आज जैकेट भी डाल लिया है आपको एनालिसिस बताने के लिए दोस्तों। वही जुलाई में देखिए तो तेईस हज़ार एक सौ तिरानवे बिकवाली के बदले हमारे डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो है सत्रह हज़ार के आसपास खरीदारी भी किए, मतलब छः छः सौ करोड़ का, छः हज़ार करोड़ का इसमें हमारा स्टॉक मार्केट में नुकसान हुआ। और अप्रैल में लगभग बारह हज़ार छः सौ तिरानवे का जो बिकवाली किया था उसके बदले डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर जो है ग्यारह हज़ार के आसपास खरीदारी भी किया था दोस्तों। ये सारा एनालिसिस करने के बाद दोस्तों हम कुछ ऐसे स्टॉक आपको बता रहे हैं जो आपको देखना चाहिए। उसके पहले अगर सबसे पहले आप ये बता दें कि अगर Intraday Tech Mumbai की किसी भी तरीक़ा से आप चैनल पे आ गए हैं तो हमारा पिछला वीडियो ज़रूर आप देखिए, क्योंकि हम बहुत ही बारीकी से एनालिसिस करते हैं और आपको 2000% का कंपाउंडिंग प्रॉफिट हम अभी तक दिला चुके हैं और मेरा टारगेट है 1 जनवरी 2022 से 5000% का कंपाउंडिंग प्रॉफिट दिलाने का और करने का। कैसे करते हैं और कैसे करेंगे ये 2022 में 31 दिसंबर तक उसका एक हिस्सा है और उसी का एक मंत्र है, खरीद लो बेच लो, 24 घंटा में हम कभी भी आपको कहते रहते हैं दोस्तों। इसी के लिए सबसे पहले ये लाल वाला जो नीचे सब्सक्राइब लिखा है सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में जो बेल घंटी जो लटकती रहती है उसको आप पुश कर लीजिए ताकि सबसे पहले दुनिया के किसी कोने में रहें आप, आपको Intraday Tech Mumbai के एम बी ए बी के सिंह की जो वीडियो है सबसे पहले आपको मिले लैपटॉप पे, कंप्यूटर पे या आपके मोबाइल पे। चलिए दोस्तों, हम बता दें आपको बहुत जल्दी होगा क्योंकि समय भी नहीं है, अभी नौ बजकर तीन मिनट हो रहे हैं और ये वीडियो आपको मिल रहा है। तो सवा नौ बजे से लेकर आप देखते रहिए कि आज इस स्टॉक में क्या होता है दोस्तों। सबसे पहले बैंक सेक्टर, प्राइवेट बैंक सेक्टर का हम आपको बता दें, एक स्टॉक का नाम एच डी एफ सी आपको ज़रूर देखना चाहिए, चाहे किसी तरह का कोई ट्रेडर हो, नए हो पुराने हो, अभी अभी आए हैं, इसको आप ज़रूर देखें। H D F C housing development finance corporation of India, इसका पूरा नाम है एच डी एफ सी। दूसरा विप्रो लिमिटेड और एक ऑटोमोबाइल सेक्टर का हम आपको बता दें स्टॉक अशोक लीलैंड। दोस्तों ये तीन स्टॉक जो हम आपको बता रहे हैं ये बहुत ही ज़बरदस्त कुछ ऐसी हमारे सॉफ्टवेयर ने इंडिकेट दिया है, इंडि कि उस इंडिकेट में ये बता रहा है कि आज ये तीन स्टॉक जो है बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस करेगा। और दूसरी बात, एक तरफ आइए कुछ और स्टॉक के बारे में बता दें जो हम आपको बढ़िया और सटीक जो जानकारी दे रहे हैं। एक है रिलायंस इंडस्ट्रीज। हमारा पिछला वीडियो देखिए, रिलायंस इंडस्ट्रीज पे हम टारगेट दिए हैं 2022 में 3500 का दोस्तों, 3500 2022 में जाना ही जाना है। और इसके पीछे क्या है कि नौ हज़ार नौ लाख सॉरी नौ लाख आइडिया वोडाफोन का जो कस्टमर थे और 4 लाख लगभग भारती एयरटेल के जो कस्टमर थे, नौ चार तेरह लाख कस्टमर जियो में ट्रांसफ़र हो गए हैं, जिसके चलते ये हमारी जो सॉफ्टवेयर जो है और हमारी जो एनालिसिस है, मैं किसी को ऐसे कोई भी पक्षपात नहीं करता और ना ही कोई हमारे लिए दुश्मन है और ना कोई हमारे लिए दोस्त है। हमारे लिए एनालिसिस और हमारी टैलेंट ही सब कुछ है और जो कुछ सत्य है वही मैं बोलता हूँ। तो ये 9 लाख आइडिया वोडाफोन का कस्टमर और 4 लाख भारती एयरटेल का कस्टमर, नौ चार तेरह लाख के लगभग ये जियो में ट्रांसफ़र हो गए हैं दोस्तों, जिसके चलते रिलायंस इंडस्ट्रीज आज जो है कुछ बड़ा करने वाला है। एक और स्टॉक के बारे में हम ज़रूर आपको बता दें कि वो कौन सा स्टॉक है, और एक स्टॉक है जो आपको 2000 के पास बहुत जल्द होने वाला है, जिसका आप जानते हैं कि दुनिया के लगभग 12-13 देशों में इसके प्रोडक्ट जाते हैं और भारत में इसकी हर घर में पहचान है। उसका नाम है आपको Fortune Oil Adani Enterprises Limited. ये भी आपको देखना चाहिए दोस्तों। और आपको एक स्टॉक का बात और हम बताएंगे, जो इसके पहले आप जान लीजिए कि अगर intraday Tech Mumbai M B A B K channel को सब्सक्राइब करते हैं और बेल आइकन घंटी दबाते हैं तो आपको जो मिलेगा खजाना, हमारा 1500 से ज़्यादा, 1500 से ज़्यादा वीडियोज हैं, वो समझिए कि हीरे मोती और प्लेटिनम की खान है दोस्तों। अगर 5-10 वीडियो आप देख लिए रोज़ तो आपको कहीं कहीं जाने की किसी की ज़रूरत नहीं है। किस तरह का पोर्टफोलियो बनाएंगे, penny स्टॉक कौन सा है, कैसे बेचेंगे, कैसे खरीदेंगे और क्यों शेयर बढ़ता है, क्यों घटता है, और ख़रीदते समय ही से शेयर क्यों घट जाता है और बेचते समय शेयर क्यों बढ़ जाता है, ये सारा जो स्ट्रेटेजी है, सारा जो मंत्र है, आपको जानकारी, जितने भी क्वेश्चन और सवाल प्रश्न है, सभी चीज़ मिलते हैं दोस्तों। दूसरी बात, आईपीओ में कब खरीदना चाहिए, कब बेचना चाहिए, लिस्टिंग के बाद कितने दिन बाद आपको उसमें फ्रेश एंट्री लेना चाहिए अगर आईपीओ नहीं मिला है तो, तो सारे इस तरह का स्ट्रेटेजी मिला मिलेगा। चलिए हम बात करते हैं एक बहुत बढ़िया स्टॉक और सटीक स्टॉक के बारे में आपको बता दें, Mindtree, M I N T R double E, Mindtree. आज हमारे सॉफ्टवेयर पे ये भी एक स्टॉक आया दोस्तों। बहुत दिनों से इसकी हम एनालिसिस कर रहे थे, लेकिन आज हम आपको इसलिए बोलते हैं कि गिरावट के दौर में ये अगर आज नहीं हुआ तो कुछ ही दिनों में इसकी बन गई है लेवल और ये ऊपर की तरफ जाने वाला है। अगर डिलीवरी में शॉर्ट टर्म के लिए लेते हैं तो भी, लॉन्ग टर्म के लेते हैं तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वेरी स्ट्रॉन्ग और फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग, ये बहुत इसका अब अपर रेस्टिंग रेजिस्टेंस बना चुका है दोस्तों माइंड ट्री। अब आपको हम बता दें कि आज के ये जो स्टॉक बताए हैं इसको अच्छी तरह देख लीजिए और अपनी डायरी में नोट कर लीजिए। इक्कीस बारह दो हज़ार इक्कीस की आज की ये शेयर क्या रंग लाता है। चलिए हम बने रहेंगे, हर एक घंटे पे आपको हम अपडेट करते रहेंगे। और निफ्टी और फिफ्टी और बैंक निफ्टी, निफ्टी बैंक में क्या होता है ज़रूर आपको मिलेगा और बहुत बढ़िया और सटीक जानकारी मिलेगी कि हम क्या, हमारा पिछला वीडियो और आप देख लीजिए कि पोर्टफोलियो 25 स्टॉक का पोर्टफोलियो का एक वीडियो है। आपको अगर नए आए हैं अभी अभी कुछ भी नहीं मालूम है, अभी शेयर खरीदे भी नहीं है, तो आप आज से शुरू कर लीजिए, वो रेड में रहे या ग्रीन में रहे या और घट जाए। कुछ ऐसे स्टॉक होते हैं दोस्तों जो आपको 100 में से 75% भी अगर गिर गया तो उसको बढ़ने में एक महीने भी नहीं लगते हैं। और वही 25 स्टॉक का हमने पोर्टफोलियो बनाया है जो भारत की शान है नहीं, दुनिया की शान है। और इस पे हम स्टॉक एक्सचेंज नाज करते हैं दोस्तों, और भारत की जो स्टॉक एक्सचेंज है इस पे नाज करती है। और आज एक और हम आपको बता देते हैं कि ऑटोमोबाइल सेक्टर के जो स्टॉक्स हैं उसमें अशोक लेलैंड ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये इलेक्ट्रिक व्हीकल से प्रोसेस का में बहुत बड़ा इसका एक योगदान होने वाला है दोस्तों। और ये अशोक, अशोक लेलैंड ये जब आपको हम बता दें पैंसठ रुपया का था 2020 जो कोरोना का टाइम में आया था, उस समय हमने इसको पकड़ा था और आज फिर हम अशोक लेलैंड को पकड़ने वाले हैं। उसी तरह जैसे कि आपको फाइनेंस सेक्टर का एनबीएफसी का एक स्टॉक था मैग्मा फिनकॉर्प, जो पूना वाला के साथ वो मर्ज हुआ और ये मैग्मा फाइनेंस का नाम से था, वो मैग्मा फिनकॉर्प आया। बहुत बढ़िया स्टॉक है। मैग्मा की बात हम कर दिए, इसलिए हम तो अशोक लीलैंड की बात कर रहे थे। तो चलिए आज बता दें हम आपको कि कौन-कौन सा बताएं। माइंडट्री और डीआरएल, इसको भी आपको देखना है। DRL limited, HDFC, Adani enterprises और रिलायंस इंडस्ट्रीज, अशोक लीलैंड, ये सारे स्टॉक आज देखना जरूरी है। अगर आप देखेंगे तो प्रॉफिट आपको होगा। आप स्वस्थ रहें, आपका परिवार स्वस्थ रहे, तभी हमारा देश स्वस्थ रहेगा। सफाई अभियान दोस्तों शुरू है पूरे भारतवर्ष में। स्वच्छता अभियान हर तरह से सभी स्वच्छता अभियान में आप भी शामिल हो। आसपास के लिए जितने कूड़े कचड़े साफ कर लीजिए, घर से लेके बाहर तक। और सफाई अभियान इसलिए शुरू है कि सिर्फ घर और कचड़े का ही बात नहीं है, बहुत तरह की कचड़े को साफ करना शुरू कर दिया है भारत सरकार, और इसमें आप भी शामिल हो जाइए जल्दी से, क्योंकि राम राज आने वाला है दोस्तों। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।